YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
मंडी के धर्मपुर उपमंडल के तहत गरली के पास एक निजी स्कूल वैन की खाई में गिर गई और हादसे में 20 बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए, जिनका इलाज जोनल अस्पताल मंडी में चल रहा है। बताया जा रहा है कि बच्चे स्कूल से घर जा रहे थे, सभी बच्चों को चोटें आई थी और हैरानी की बात यह है कि वैन को नौसिखिया लड़का चला रहा था। वहीं हादसे की वजह ओवर स्पीड बताई जा रही है। फिलहाल पुलिस ने हादसे की जांच शुरू कर दी है। तो एक स्कूल वैन खाई में जा गिरी, मंडी की ये खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर 20 बच्चे तकरीबन इस हादसे में घायल हो गए। और बड़ी बात यह है कि इस स्कूल वैन को नौसिखिया बच्चा चला रहा था, नौसिखिया नौजवान चला रहा था, माफ कीजिएगा, और खाई में ये स्कूल वैन गिर गई है जिसमें 20 बच्चे घायल हो गए हैं। तस्वीरें आप देख रहे हैं, इन बच्चों का अस्पताल में इलाज चल रहा है और यहाँ पर लापरवाही कहीं ना कहीं बरती गई है क्योंकि नौसिखिया नौजवान इस स्कूल वैन को चला रहा था। तो मंडी की एक खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर एक दर्दनाक हादसा हुआ है। एक स्कूल वैन खाई में जा गिरी है जिसकी वजह से 20 बच्चे तकरीबन घायल हो गए हैं। तस्वीरें आप देख रहे हैं, इन मासूमों का इलाज चल रहा है। यहां पर लापरवाही कहीं ना कहीं बरती गई है ड्राइवर की ओर से, क्योंकि नौसिखिया नौजवान ये स्कूल वैन चला रहा था और ऐसे में कई सवाल खड़े होते हैं स्कूल प्रशासन के ऊपर और ड्राइवर के ऊपर कि जब पूरा अभ्यास नहीं था तो कैसे स्कूल वैन को वो लेकर गए।
करीब जो है फोन आया गरली से, तो उन्होंने बोला कि स्कूल वैन जो है वो गिरी हुई है, कोई 200-250 फुट के नीचे गिरी हुई है। उसमें 12 बच्चे थे, पर हमारे पास जो है फिर 2:30 बजे के या हाँ 2:15 बजे के करीब जो है ना जी, तो 9 बच्चे हमारे पास पहुंचे। ड्राइवर इसका साथ था, ड्राइवर कोई ज़्यादा इंजर्ड नहीं था, फिर बच्चे सीरियस थे, एक बच्ची तो काफ़ी सीरियस थी। फिर हमने पूरा उनका मैनेज करके उसके बाद जो ज़्यादा सीरियस थे बच्चे उनको हमने 108 में जो है वो 108 एम्बुलेंस में मंडी रेफर कर दिया।
गाड़ी चला रहा था और वो पीछे देख रहा था भाई क्या क्या चल रहा है, गाड़ी चला रहा था। फिर वो अचानक गाड़ी नीचे को निकल गई और हम मैं जो आगे बैठे थे सारे बाहर निकल गए, थोड़ा पीछे जैसे, और बीच में बैठे थे सारे नीचे गिर गए।